प्रियो देश बाषी, अस्तलामू अलाइकुम। आपनारा जानेन पुधार्मंत्री शेख हसीना राष्ट पुतिर काचे पदत्तेक पत्रो जोमा दिये छेन। एबंग आमिता ग्रोहन करे छी। पदत्तैक आउ बीष्यम्म्म विरोतिए चात्रो आंदलाने सिस्ट पुरीशिती ते वंग भवने तीन बाहिनिर पदान और विभन्य messenger दले नेत्री बिंदो शुर्षीर समाजेर पतिनिधी आउ बीष्यम्म्म विरोतिए चात्रो आंदलानेर कोयक्जन श्मनन आयक देर साथ आलोचना हॉय। शुरुते ही शेनापधान बिराजमान शार्विक परिस्थिती ओ राजनुतिक दल्गुलोर शाते तार आलोचना सम्पर्के आमा के ओभुहितो करें। राजनुतिक नेत्ति बिंदो एशमायता देर बक्त बत तुले धरें। सभाय बोईशम्म विरुदी चात्रो आंदलनेर निहोतो सहित देर सरणे सोक पस्ताव ग्रिहितो हॉय। एछाडा जोरुरी भित्तिते एक्टि अंतरवत्तिकालिन सरकार गठनेर सिध्धान तो नाव हॉय। सकल दल और अंशिजन देर साथे अलचना करेर गठितो अंतरवत्तिकालिन सरकार जतो दृतो सम्भव निर्भाच्यनेर व्यावस्था करवे। बोईशम्म विरुदी चात्रो आंदलन और विभन्न मित्था मामलाए आटक्ष हो। सकल बन्दी देर मुक्ति दा हवे। बोईशम्म विरुदी चात्रो आंदलनेर निहोतो देर परिवार देर खोती पुरुन पदान और आहोतो देर सुचिकिर्षार प्रजुनियों सकल सहता दा हवे। सर्वशम्मतिक क्रमे बिएनपीर चेरपरसन बेगम खालिदा जियाके मुक्ति दावार सिधान तो नावा हवे। प्रियो देश बार्षी आमी देश राइन स्रिंखला परिसिती साभविक करते एबंग लुक्तो राज ओ धंशत्तो कर्मकानलों बंधो करते राजनोतिक दल्गुलोर पती आहब बान जानाच्छी। जनगने जालमाद और राष्टिय सम्पद रखाए ससुस्त्र बाहिनिके कठोर पदक्खेप नावार निर्देश पदान कोडछी। सांप्रुदाइक संप्रिती और संखा लोगुदे निरपत्ता निश्चीत करते एबंग सरकारी संपत्ती रखाए सकल के एगी आशार आहब बान जानाच्छी। देशेर अर्थ निती पशासन और सिल्प कोल कार्खाना चालू रखार लख्खे सकल के काज्यकर भुमिका रखार आहब बन जानाई। एछारा जारा हत्ता और सोहिंशता सते जोडितो निरपक्खो तलनतेर माध्धोमे तादेर के आईनेर आहताए आना हबे। गनपचातन त्री वांगला देशेर संग्विधान उन जाई। अन ती बिलोम्बे बर्तवान संग्षद बिलुप्तो करा हबे। देशेर शकल अफिस आदलत शाभविक भावेई चोल बे। प्रियो देश बार्षी, आशून आम्रा देश के माचाते एक जोगे काच करी। पारश्परिक हिंशा बिद्देश भूले और पती हिंशार उड़ धे उठे देश के एग ये निते नीज-नीज अभस्तान थेके भूमिकार आखार जन्नों आमी बिनायर शाते आपना देर पती उनरोद करची। एक्टि सुन्दर और सुनाली भुभुष्षतेर पत्ताशाए आमरे एगिये जाबो इन्शाल्ला।